नमस्कार आज हम बनाएंगे शाही पुलाव और ये पुलाव खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिस्ट होते हैं तो चलिए देखते हैं शाही पुलाव बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों किया आशकता है मैंने यहापे एक कप लोंग बासमती चावल लिये हैं और इन्हें आधे घंटे के लिए ठंडे पाने में बिगो के रख दिया है और अब इन चावलों को एक पतीले में डाल लेंगे और ये एक कप मैंने चावल लिये थे तो अब मैं डेड़ कप पानी डाल दूँगी इसमें आप जितने भी चावल लें उसका डेड़ गुना पानी उसमें डाल लें और अब इसमें आदा छोटा चमच बटर डाल देंगे और धेमी आज पर हम इने 7-8 मिनट के लिए ढखके पकाएंगे और 7-8 मिनट के बाद हम चेक करेंगे चावल अच्छे से पक गए हैं ये देखें ये बिल्कुल खिले खिले से बने हैं और अब हम इने एक चलनी में निकाल लेंगे ताकि अगर कोई पानी इसमें बचा है तो वो निकल जाएगा चावल अलब बनकर तयार हैं अब हम बाकी के इंग्रीडेंट देख लेते हैं 10-12 काजू ली हैं 15-20 किश्मिश हैं कुछ साबुत मसाले हैं एक बड़ी इलाइची इसे तोड लिया है दो छोटे टुकडे दालचीनी के चार से पांच लॉंग दो तेजबत्ते एक चमबत जीरा और एक फूल चक्र लिया है ये कुछ उबली हुई सबजिया हैं जिसमें एक गाजर थोड़े से मटर और थोड़ी सी फूल गो भी ली है ये पहले से उबाल लिया था और थोड़ा सा पनीर है ये कच्चा पनीर है एक मीडियम साइज का प्याज है इसे लंबाई में पतला-पतला काट लिया है नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे आदा सोटा चमच कश्मीरी लाल मिर्च का पावडर 15-20 केसर के धागो को एक बड़े चमच दूद में विगो के रखा है दो से तीन बड़े चमच घी लिया है गार्निश के लिए थोड़ा सा फ्राई किया हुआ प्याज लिया है थोड़ा से अनार के दाने और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया अब एक पैन में घी डाल लेंगे और काजू को फ्राई करेंगे काजू और किस्मिश दोनों को एक साथ नहीं डालेंगे पहले काजू को फ्राई करेंगे क्योंकि किस्मिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे और ये अब गोल्डन ब्राउन हो गए हैं इन्हें निकाल लेंगे अब किश्मिश को डाल देंगे और इन्हें अलोक का सफ्राई करेंगे और अब इन्हें भी निकाल लेंगे और अब इसी घी में सारे साबत मसाले डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए इने पका लेंगे और अब इसमें स्लाइस करा हुआ प्यास डाल देंगे और इने भी एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे और ये बहलके से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अब इसी घी में हम पनीर को फ्राई करेंगे पनीर को सुनेरा होने तक बून लेंगे और अब इसमें सारी उबली हुई सबजा डाल देंगे और इन अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें लाल मिर्ज का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इन अच्छे से मिला के एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे और अब इसमें ये पके हुए चावल डाल रेंगे और ये केसर वाला दूद भी इसमें डाल लेंगे इससे इन चावलों में अच्छा सा केसरी कलर आ जाएगा और इन अच्छे से मिला लेंगे और अब इसमें फ्राई के हुए काजु और किश्मिश डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे और ये शाही पुलाव बनकर बिल्कुल तयार है इसे आप सर्व करें और उपर से थोड़े से काजु और किश्मिश डाल देंगे और ये जो गार्णिश के लिए हमने फ्राई की हुए प्याज, हरा धनिया और अनार के दाने लिए थे वो भी डाल देंगे और लीजिए बनकर तयार है शाही पुलाव इन्हें आप बनाईए और खाईए और कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा ये रेसिपे आपको कैसी लगी और अगर आपको ये रेसिपे अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सबस्क्राइब भी कीजिएगा चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपे के साथ, तब तक के लिए बाई बाई